Assalamu alaikum students, I hope you are all fine. This is a lecture of class 4 subject science. Today we discuss chapter number 2 plants making food. आज हम जो रिमेनिंग क्वेश्चन रह गए थे वो करेंगे। आज का हमारा क्लास वर्क है। सबसे पहले आप मार्जिन लाइंस लगाएंगे अपनी नोटबुक्स पे, आज की डेट एंड डे लगाएंगे, ठीक है। Wednesday twenty third September two thousand twenty class work लिखेंगे। टॉपिक में plants making food and page number twenty. तो कल हमने किया था क्वेश्चन नंबर वन किया था, जिसमें हमने पार्ट्स ऑफ लीफ को डिफाइन किया था, ठीक है। पार्ट्स ऑफ लीफ हमने लिखे थे और लीफ की हमने डायग्राम बनाई थी। आज हम करेंगे question number two, what is the function of the vein in a leaf. जो लीव को हमने देखा था वेन, उसमें क्या फंक्शन अदा करती है, ठीक है। जो वेन्स बनी होती हैं वो क्या कर रही होती है, वो ट्यूब्स ही जो बनी होती हैं जिसको हमने कल डिटेल से पढ़ा था, उस वो वेन्स क्या कर रही होती हैं। The vein supply water to all parts of the leaf. The vein supply water to all parts of the leaf. Veins क्या कर रही हैं, सप्लाई कर रही हैं किसको, वाटर को, to all parts of the leaf. जितने भी लीफ के हिस्से हैं उनमें पानी को सप्लाई कर रही हैं। जब रूट से पानी स्टेम में आता है, ठीक है, जब ज़मीन से रूट्स पानी लेती हैं, फिर स्टेम में आ जाता है, तने में आ जाता है, फिर तने में से पत्तों में कैसे जाता है, इन वेन्स के थ्रू जाता है, ठीक है। ये वेन्स सारे पत्ते के पार्ट्स को वो पानी सप्लाई कर देती हैं, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, write a short note on the role of stomata in the leaf. जो स्टोमेटा का रोल है वो हम बताएंगे कि स्टोमेटा क्या रोल अदा कर रहा है लीव्स में। हमने स्टोमेटा को कल पढ़ा था, स्टोमेटा क्या होता है, रीडिंग जब हम कर रहे थे तो स्टोमेटा लीव के नीचे छोटे छोटे जो पोर्स होते हैं उनको कहते हैं, ठीक है। छोटे छोटे सुराख होते हैं उनको स्टोमेटा कहते हैं। अगर हम लीव को बहुत गौर से देखें या माइक्रोस्कोप से देखें या बहुत नज़दीक करके आंखों के देखें तो हमें छोटे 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 सुराख नज़र आते हैं, उनको हम स्टोमेटा कहते हैं। अब स्टोमेटा क्या कर रहा है, air enters and leaves the leaf through stomata. जो हवा है वो दाखिल हो रही है, एंटर्स एंड लीव्स खारिज हो रही है, बाहर निकल रही है, the leaf पत्ते में से, थ्रू स्टोमेटा, इन स्टोमेटा के ज़रिए। ये जो छोटे छोटे सुराख होते हैं इनमें से हवा दाखिल हो रही है और बाहर निकल रही है, खारिज हो रही है, द लीव्स थ्रू स्टोमेटा, ठीक है। तो ये था question number three, air enters and leaves the leaf through stomata. इसके बाद है question number four, what does a plant require to make food. Plants को क्या क्या चाहिए होता है अपना अपनी खुराक बनाने के लिए, क्योंकि प्लांट्स हमारी तरह नहीं होते, ये अपनी खुराक खुद बनाते हैं, ठीक है। तो what does a plants require to make food, ये अपनी खुराक कैसे बनाते हैं, क्या क्या चाहिए होता है इनको। वाटर चाहिए होता है, ठीक है, जो कि ये रूट से ले रहे होते हैं। एयर चाहिए होती है, एयर में इनको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होता है जो हम इनको दे रहे हैं, ठीक है। जब हम रिस्पायरेशन करते हैं तो जो कार्बन डाइऑक्साइड हम रिलीज़ कर रहे हैं वो प्लांट्स अपनी फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ करते हैं, अपनी फूड बनाने के लिए यूज़ करते हैं। और थर्ड क्या है, सनलाइट। सबसे ज़रूरी क्या है, सनलाइट। सनलाइट से क्लोरोफिल बन रहा होता है और इसी से इनकी फूड बनती है। तो कौन कौन सी चीज़ें रिक्वायर हैं, वाटर, एयर एंड सनलाइट, ठीक है। ये था आज का हमारा क्लास वर्क। इसको आप अच्छे से नीटली अपनी नोटबुक्स पे कर लेंगे। उसके बाद ये आपका होमवर्क है, जो आप होमवर्क करेंगे वो है लर्न क्लास वर्क। आज जो हमने क्वेश्चन किए हैं उनको लर्न करेंगे, ठीक है, plus write question number three, जो क्वेश्चन नंबर थ्री है ये question number three, write a short note on the role of stomata in the leaf. इसको आप होमवर्क में करेंगे अपनी नोटबुक्स पे, ठीक है। Page number twenty, page number twenty पे ये क्वेश्चन दिए हुए हैं तो आप पेज नंबर ट्वेंटी लिखेंगे, टॉपिक में प्लांट्स मेकिंग फूड लिखेंगे, आज की डेट एंड डे लिखेंगे, मार्जिन लाइंस लगाएंगे और क्वेश्चन नंबर थ्री आप लिखेंगे होमवर्क में। क्लास वर्क है और ये होमवर्क है, ठीक है। Thank you.